Hi everyone, welcome back to my channel. और बताइए दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। सो फ्रेंड, आज की वीडियो में मैं लेके आ चुकी हूँ अपना evening to night dinner routine. तो यानी कि इस वीडियो में मैं आपको अपना इवनिंग का टी टाइम का जो स्नैक होता है वो बताऊँगी कि मैंने क्या बनाया और अपना नाइट का डिनर रूटीन वो दिखाऊँगी। सो फ्रेंड, आप मेरी वीडियो में लास्ट तक बनी रहिएगा। वीडियो पसंद आती तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा फ्रेंड, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और बेल प्रेस भी कर दीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और आपको मेरा वीडियो कैसा लगा वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड। सो फ्रेंड, आज का व्लॉग बहुत ही सिंपल और छोटा सा ही व्लॉग शेयर कर रही हूँ। तो मैं क्या क्या आज बनाऊँगी और तो मैं आपके साथ सब कुछ शेयर करूँगी। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं और चलती हूँ किचन में। नहीं सो फ्रेंड, मैंने ना फाइन चॉप कर लिया था, प्याज है, एक छोटा सा टमाटर है, मिर्च है और धनिया है। तो अब मैं बनाऊँगी टी टाइम में चिला, बेसन का चिला बना रही हूँ मैं और चाय बनाऊँगी। तो ये हमारा इवनिंग का जो है ना ब्रेकफास्ट यानी टी टाइम है। तो मैंने एक कटोरी बेसन लिया था, उसमें मैंने हाफ़ चम्मच रेड चिली पाउडर डाला था। इसके बाद मैंने थोड़ा सा धनिया पाउडर डाला था, थोड़ा सा ही गरम मसाला था, हल्दी पाउडर था, नमक था और मैंने इसमें थोड़ी सी अजवाइन डाली थी। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने इसमें अजवाइन डाल दी थी और इसके बाद जो भी मैंने काटा था, धनिया है, मिर्च है, टमाटर है, प्याज है, वो सब कुछ मैं इसमें डाल दूँगी और इसका पेस्ट बना लूँगी। आप चाहे तो इसमें अदरक लहसुन भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने उसको स्किप कर दिया था क्योंकि मुझे वो खाने में नहीं पसंद है, तो मैंने सिर्फ इतना ही डाला था। और इन सबको अच्छे से मैं डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फिर थोड़ा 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 पानी डालकर और एक पेस्ट बना लूँगी। तो थिक पेस्ट बनाऊँगी क्योंकि चिला बनाने के लिए फ्रेंड थिक पेस्ट रहता है, अगर आप पतला बनाओगे तो चिला हमारा टूट जाएगा। तो देखिए, इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डाल डाल के मैं इसे पेस्ट को बना ले रही हूँ। सो फ्रेंड, आप मेरी वीडियो में लास्ट तक बनी रहिएगा, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब बिल्कुल मत भूलिएगा। तो देखिए, इस तरह से मैं स्पून के हेल्प से पेस्ट बना ली हूँ। तो देखिए, पेस्ट की क्वांटिटी की जो कंसिस्टेंसी देखिए कितनी है। तो इस तरह से गाढ़ा पेस्ट बनाएंगे और ये देखिए, देखने में कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा यम्मी लग रहा है। तो बस फ्रेंड, इतनी थोड़ी सी चीज़ों में ही आपका बहुत ही अच्छा चीला बन के तैयार होगा। तो देखिए, मैंने ये लोहे का तवा लिया हुआ है और इसको सबसे पहले अच्छे से गर्म कर लेंगे। और जब तवा हमारा गर्म हो जाएगा तो देखिए, मैंने स्पून की हेल्प से मैंने मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया हुआ है और ये मस्टर्ड ऑयल को मैं अच्छे से तवे में स्प्रेड कर दी हूँ। और फिर मैं इसमें दो चम्मच भर के ये पेस्ट ले लूँगी बेसन का और फिर मैं इसको अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी। और जो चिल्ला का जो पेस्ट होता है ना फ्रेंड ना, इसको थोड़ा मोटी लेयर में ही रखिएगा, बिल्कुल पतला मत करिएगा, नहीं चिल्ला हमारा पलटने में टूट जाएगा।
दूसरी तरफ़ फ्रेंड गैस पे मैंने चाय चढ़ा दी तो उधर मेरी चाय पक रही है। और देखिए अब चिल्ले को धीमे मीडियम आँच में इसे पकने देंगे और तब तक जब तक वो पक रहा है तब तक उसे टच नहीं करेंगे। सो फ्रेंड एक कटोरी बेसन में मेरे ना चार चिल्ले बन गए थे और ये देखिए चाय भी हमारी बन रही है। तो ये देखिए चिल्ला हमारा नीचे से पक गया है और आपको जब लगे कि चिल्ला हमारा चिपक रहा है तो उसमें ना ऑयल उसके एजेस पे ना थोड़ा थोड़ा सा ऑयल डाल दें। तो देखिए कंचुली से मैं आपको दिखा रही हूँ, हमारा चिल्ला नीचे से अच्छे से पक चुका है। तो देखिए इस तरह से मैं इसे पलट लूँगी, ये देखिए, और इसको जैसे ही पलटाऊँगी तो ये देखिए हल्का सा ये थोड़ा सा क्रैक हो गया था, लेकिन आप इसे मैंने इसको स्पून की हेल्प से यानी कि कंचल की हेल्प से चिपका दिया तो फ्रेंड चिल्ला हमारा बिल्कुल ठीक हो गया, क्योंकि इस समय पेस्ट हमारा थोड़ा हल्का रहता है। तो ये देखिए अब मैं इसे फिर से पलटा रही हूँ। तो देखिए अब आपको कहीं से भी टूटा नहीं लग रहा है, तो आप मैं इसी को ऐसे ही पलट पलट के मैं इस चिल्ले को सेक लूँगी। और इस टाइम थोड़ा गैस की आँच मैंने हाई कर दी थी क्योंकि जल्दी जल्दी मुझे बनाना था और चिल्ला हमारा परफेक्ट पक गया था। चाय भी हमारी पक चुकी थी तो चाय का फ्लेम मैंने बंद कर दिया था। तो देखिए इस तरह से चिल्ले को मैं पलट पलट के निकाल ले रही हूँ। तो ये देखिए चिल्ला हमारा बिल्कुल परफेक्ट रेडी है और ये चिल्ले को मैंने प्लेट में निकाल ले रही हूँ और इसी तरह से मैं दूसरा जो चिल्ला है उसको भी डाल दूँगी। तो देखिए दूसरा भी चिल्ला मैंने तवे में डाल दिया और उसके कॉर्नर में मैं थोड़ा थोड़ा सा ऑयल डाल दे रही हूँ जिससे हमारा चिल्ला परफेक्ट पके और कच्चा ना रहे। तो देखिए इस तरह से चिल्ला हमारा नीचे से अच्छे से पक गया था और अब इसे कंचुली की हेल्प से फिर से मैं इसे पलट दूँगी। तो देखिए इस तरह से इसे पलट देंगे और तो तव चिल्ला हमारा दोनों साइड से अच्छे से पक जाएगा। तो देखिए मैंने थोड़ा फिंगर की हेल्प से भी मैंने इसे ऊपर लाया था, नहीं तो चिल्ला हमारा टूट जाता है। तो देखिए कितने ईजी से पलट भी गया और इसको पलट पलट के मैं अच्छे से पका लूँगी। तो ये देखिए हमारा नाश्ता रेडी है और बेटा भी काफ़ी अच्छे से चिल्ला खा ले रहा था। तो ये हमारा टी टाइम में मैंने चाय, चिल्ला और पराठा मतलब ये चाय बनाई हुई थी। तो देखिए इस तरह से पलट पलट ले रही हूँ और तो देखिए ये हमारा रेडी है। सो फ्रेंड अब मैं आपसे मिलती हूँ चिल्ला मतलब ये ब्रेकफास्ट रेडी करने खाकर और मतलब ये नाश्ता कम खाकर और इसके बाद फ्रेंड मैंने ना जो क्लीनिंग वगैरह वो भी कंप्लीट कर ली थी और मतलब जो चिल्ला और चाय के बर्तन थे उसको सब भी क्लीन कर लिया था। अब मैं आपसे डिनर में मैं क्या बना रही हूँ ये बताती हूँ। तो उसे फ्रेंड देखिए चिल्ला खा लिया था तो इससे थोड़ा थोड़ा पेट भरा हुआ लग रहा था, तो हस्बैंड ने बोला कि तहरी बना दो या तो देखिए इस तरह से मैंने सारी प्रिपरेशन कर ली थी ताकि वीडियो मेरा ज़्यादा लॉन्ग ना बने। तो ये देखिए मैंने एक कटोरी में लिया हुआ था तेज़ पत्ता था, जीरा था, हींग थी और मैंने एक चम्मच भर के मेथी लिया हुआ था। और सब्जियों में मैंने प्याज, टमाटर, मटर, सोयाबीन और ये सब लिया हुआ था। चावल को भी मैंने अच्छे से बीन के साफ़ कर लिया था। और देखिए मैंने कुकर लिया, तेल अच्छे से गर्म कर लिया। मैं मस्टर्ड ऑयल का यूज़ ज़्यादा करती हूँ खाना बनाने में। जब हमारा तेल अच्छे से पक गया था तो मैंने इसमें मसाले डाल दिए, यानी वो जीरा, हींग, तेज़पत्ता डाल दिया। अब मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया। जब वो अच्छे से थोड़ा भुन गया इसके बाद मैंने प्याज और हरी मिर्च डाल दी।
जब ये हमारी अच्छे से भुन गई तो अब मैंने इसमें टमाटर डाल दिया। तो देखिए टमाटर डाल को भी मैं मैं इसे एक मिनट तक कुक करूँगी, जिससे ये हो जाएगा ना कि हमारे टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो जाएँगे। इसके बाद मैंने देखिए इसमें मटर डाल दी हूँ, सोयाबीन भी डाल दिया था। सोयाबीन मैंने गर्म पानी में डाल के कुछ देर रखा था, इसके बाद मैंने उसे पानी निकाल लिया और अब मैंने इसमें डाल दी आलू। सो फ्रेंड, अगर आपके पास जो भी सब्जियाँ आप उसका यूज़ कर सकते हो, आप चाहो तो इसमें गोभी और हरी मेथी का यूज़ करेंगे ना तब भी बहुत अच्छा बनता है। मसालों में मैंने सिर्फ ये चार मसाले लिए हुए थे, हल्दी, मिर्च, गरम मसाला और धनिया पाउडर और नमक। इतना ही मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया था। थोड़ा सा पानी डालकर मैं इसे कुछ देर तक पकाऊंगी, दो से तीन मिनट, जिससे हमारा मसाला ना वो अच्छे से पक जाए और इसमें कुछ भी कच्चापन ना रहे। तो देखिए इस तरह से मैं मसाला, देखिए मसाला हमारा अच्छे से पक चुका है और अब इसमें ऑयल जो है ना सेपरेट दिख रहा है, तो आप देखिए। तो अब इसी टाइम मैं इसमें डाल दूँगी चावल और चावल को भी डाल के मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो देखिए चावल को मैंने इसमें डाल दिया और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया। तो फ्रेंड इतने ही मसाले में हमारी जो तहरी है काफ़ी ज़्यादा यम्मी बनेगी। और मैंने इसमें खड़े मसालों का यूज़ नहीं किया था क्योंकि उनको पसंद नहीं है खड़े मसाले का। तो देखिए इस तरह से मैंने इसमें पानी डाल दिया और अब इसमें ढक्कन लगा दूँगी। सो फ्रेंड चार से पाँच सीटी में हमारी तहरी बन चुकी थी और जब इसका प्रेशर ऑटोमेटिक निकल जाएगा, यानी इसे मैंने प्रेशर नहीं निकाला था, तहरी बन गई थी, बंद कर दिया था, प्रेशर निकल गया था। तो मैंने अब देखिए इसमें डाल दी है कसूरी मेथी। मेरे पास धनिया पत्ती नहीं थी तो मैंने कसूरी मेथी डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लिया था। तो देखिए फ्रेंड देखने में कितनी ज़्यादा यम्मी लग रही है। और अब देखिए मैंने इसे एक प्लेट पे निकाल लिया है। तो देखिए तहरी में मैंने डाल दिया ऊपर से एक चम्मच भर के घी और शेजवान चटनी। इसके साथ फ्रेंड आप खाओगे बहुत ज़्यादा यम्मी लगती है।
सो फ्रेंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलती हूँ फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।